Japanese language में Vocabulary को कैसे सीखें? <clears throat> Japanese language में बहुत वास्ट Vocabulary मानी जाती है। अगर आपको एक JLPT के लेवल को क्लियर करना है, जैसे लेवल एन थ्री की बात करें, एन फोर की बात करें, तो स्टूडेंट्स को लगता है कि अभी एन फाइव एन फोर तक तो ठीक था, लेकिन अब Vocabulary यानी कि वर्ड्स, वर्ड मीनिंग इतने सारे हो गए हैं, तो पहले क्या हम इन सब वर्ड्स को याद करें एक लिस्ट की फॉर्म में, तभी तो हम Dokkai को या chokai यानी कि listening को और कॉम्प्रिहेंशन पैसेज को सॉल्व कर पाएंगे। ग्रामर के सेंटेंसेस जब हम देखते हैं तो उसमें भी हमें लगता है कि बहुत सारे Vocabulary है, जब तक मैं इसको याद नहीं करता तो मैं आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो बस इसी चीज़ को आज हम इस वीडियो में Cover करने वाले हैं, किस तरह से इस लूप से बाहर निकला जाए। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको फोकस करना है कि आपको इस लूप में यानी कि इस प्रॉब्लम में नहीं फंसना है कि आपको Vocabulary पहले याद करनी पड़ेगी तभी मैं आगे बढ़ पाऊँगा। नहीं, ऑब्वियसली अगर आप किसी लेवल को स्टार्ट करेंगे तो आपको ये लगेगा कि जब तक, जैसे फॉर एग्जांपल वाताशिवा आकाई कुरुमा ओ मोतेमास, तो जब तक मुझे आकाई यानी कि रेड और कुरुमा मतलब कार और मोतेमास मतलब टू हैव टू होल्ड का मीनिंग नहीं पता होगा तो मैं सेंटेंस का मीनिंग निकाल ही नहीं सकता कि I have a red car. ठीक है, तो बात बिल्कुल सही है, लॉजिक भी बिल्कुल ठीक है, लेकिन इस चीज़ में फंस के अपने आप को रोक लेना या डीमोटिवेट हो जाना बिल्कुल गलत है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? <clears throat> देखिए, सॉल्यूशन ये है कि अभी जो हमारे दिमाग में है कि हम Vocabulary को पहले लिस्ट के तौर पे याद करें, तो वो भी ठीक है, मतलब मैं ऐसा नहीं कहता कि आप एकदम लिस्ट को फेंक दीजिए। लिफ्ट लिस्ट लेकिन अपने रेफरेंस के लिए रखिए। कहीं भी आपको ये लगता है कि आ, मुझे ये वर्ड नहीं पता, तो ऑब्वियसली जैसे इंग्लिश है तो हम डिक्शनरी को देखते हैं, इंग्लिश का वर्ड हमें समझ आता है तो हम फिर हमारी रीडेबिलिटी बढ़ जाती है। इसी तरह से Japanese Language में भी आप लिस्ट को संभाल के रखिए, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आप लिस्ट सर्च करेंगे नेट पे बहुत सारी मिल जाएंगी आपको। लेकिन इसको अगर बैठ गए हम याद करने तो मुश्किल हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि एक सिनेरियो, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर एन फाइव की बात करें तो एन फाइव का जब कोर्स थोड़ा कंप्लीट होता है तो स्मॉल कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल नेचर के बारे में होता है तो नेचर में पहाड़, आसमान, पक्षी, पेड़, नदी, इन सब की Vocabulary को कलेक्टिवली बच्चा याद कर लेता है। कैसे? एक पैराग्राफ के अंदर होता है वो। क्यों? क्योंकि पैराग्राफ में लाइंस होती हैं, तो लाइंस में तीन बार या दो बार नई Vocabulary आई है तो वो Vocabulary के तौर पे भी याद हो जाता है, और वो सेंटेंस अगर वो बार बार रीड करता है तो वो बहुत अच्छी तरह से, बहुत पक्की तरह से Vocabulary याद हो जाती है। हम भी अपने इंस्टीट्यूट में जैसे एडवांस लेवल भी है तो एन थ्री के अंदर हम लगभग सात सौ आठ सौ ऐसे सेंटेंसेस Cover करते हैं, जिसमें आ, मतलब हर सेंटेंस में दो या तीन वर्ड्स आ गए तो आपके लगभग पंद्रह सौ या दो हज़ार Vocabulary हो जाती है। इसी तरह से एन टू लेवल में भी लगभग अराउंड हज़ार से भी ज़्यादा सेंटेंसेस हम Cover करते हैं ताकि वोकेबलरी की पावर बढ़ जाए। उसमें N3 N2 दोनों के वर्ड्स होते हैं, कुछ कुछ एन वन के भी होते हैं। तो बात है कि आप वोकेबलरी को सेंटेंस के फॉर्म में याद रखते हैं और बेटर है कि सेंटेंस जो है वो Dokkai का है, अगर कॉम्प्रिहेंशन पैसेज का है तो और भी अच्छी बात है। तो ये पहली बात तो आपको वो थोड़ा सा मटेरियल अरेंज करना पड़ेगा जो वोकेबलरी को एक सिनेरियो बेस्ड सिचुएशन में आपको समझाए, ताकि रिलेटेड वोकेबलरी आप सीख पाएँ। रिलेटेड वोकेबलरी सीखने से एक और फ़ायदा होता है कि कभी-कभी कांजी भी सिमिलर मिल जाती हैं आपको, जो कि आपको और हेल्प करती हैं उसको और ज़्यादा फास्ट और और ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए याद रखने के लिए। और मैं कहूँगा कि nihongomax डॉट कॉम का आप पूरी तरह से यूज़ कीजिए। वहाँ पर जैसे Dokkai को सिनेरियो बेस्ड Dokkai, जैसे medical terms, IT terms, automobile terms, ठीक है, इकोनॉमिक्स टर्म्स, बिजनेस टर्म्स, इसके लिए अलग आपको सिनेरियो मिल जाएगा जिसमें आप उस वोकेबलरी को यूज़ कर। लिस्ट फॉर्म भी दी हुई है आपको और लिस्ट फॉर्म के बाद उसको सेंटेंस फॉर्म में भी दिया हुआ है, उसमें मैंने अपनी हिंदी एक्सप्लेनेशंस भी डाली हुई हैं और वोकेबलरी को भी समझाया हुआ है। तो Nihongomax डॉट कॉम आपको काफ़ी हेल्प करेगी। और फाइनली इसका मैं कहूँगा कि डिमोटिवेट ना होने का तरीका है कि दोनों ही तरीकों को पैरेलल रखिए, लिस्ट फॉर्म में याद रखना और सेंटेंस स्ट्रक्चर फॉर्म में याद रखना। दोनों को अगर आप पैरेलली चलाएंगे तो आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा, क्योंकि जब आप लिस्ट रिवाइज कर रहे होंगे तो आपको लगेगा हाँ ये मैंने कहीं कहीं पढ़ा है, और Dokkai जब आप रीड कर रहे होंगे कॉम्प्रिहेंशन पैसेज तो भी आपको वो वोकेबलरी रिकॉल हो जाएगी। सिमिलरली chokai के लिए भी मैं यही कहूँगा, यानी कि listening क्वेश्चंस के लिए भी मैं यही कहूँगा कि जब आपको अगर एक chokai समझ आ गई है, एक पूरा क्वेश्चन Cover कर लिया है आपने, तो उसके अंदर अब उसको छोड़ दीजिए, वो ख़त्म हो गया। Chokai के एंगल से, listening के एंगल से वो चीज़ अब ख़त्म हो गई है। अब आप उसको वोकेबलरी के एंगल से पॉज कर करके चेक करिए कि ये वोकेबलरी यहाँ पर इसने यूज़ करी है। जैसे कि स्काई मास होता है यूज़ करना, और शियो शिमास भी एक वर्ड है, तो वो वहाँ पर स्काई मास क्यों नहीं यूज़ किया उसने, शियो शिमास क्यों यूज़ किया है, तो वो आपको chokai बेटर बता पाएगी। ठीक है, तो ये तीन तरीके अगर आप पैरेलली चला के रखेंगे और Nihongomax डॉट कॉम का यूज़ करेंगे तो बहुत ही शॉर्ट टाइम में, बहुत ही शॉर्ट टाइम में आप वोकेबलरी नहीं, ग्रामर, पैसेजेस वगैरह सब कुछ सीख सकते हैं। All the best.